नमस्कार, आइए सुनते हैं एक प्रेरणादायी, शिक्षाप्रद, गहन विचारों वाला prerak Prasang. आशा है आप इसकी गहनता को समझेंगे और इससे कुछ ना कुछ शिक्षा अवश्य लेंगे। प्रसंग का शीर्षक है अनासक्ताः सुखिनो भवन्ति। सम्राट पुष्यमित्र का अश्वमेध यज्ञ जब आनंद के साथ संपन्न हुआ तो उन्होंने रात में अतिथियों के मनोरंजन हेतु नृत्य संगीत का आयोजन किया। महर्षि पतंजलि जब इस उत्सव में सम्मिलित हुए तो उनके शिष्य चैत्र को बुरा लगा, किंतु उस समय वह कुछ न कह सका, चुप ही रह गया। लेकिन एक दिन जब महर्षि योग दर्शन पढ़ा रहे थे तो शिष्य ने कटाक्ष करते हुए गुरुवर से पूछा, गुरुवर, क्या नृत्य गीत के रस रंग चित्त वृत्तियों के निरोध में सहायक होते हैं? महर्षि ने शिष्य के प्रश्न का अभिप्राय जान लिया। उन्होंने कहा, सौम्य, आत्मा का स्वरूप रसमय है। रस में उसे आनंद मिलता है और तृप्ति भी। वह रस विकृत न होने पाए और अपने शुद्ध स्वरूप में बना रहे, इस प्रकार की सावधानी बरतने का नाम संयम है। विकार की आशंका से रस का परित्याग कर देना उचित नहीं। क्या कोई किसान पशुओं द्वारा खेत चर लिए जाने के भय से खेती करना छोड़ देता है? यह संयम नहीं, पलायन हुआ। जीवन को रस रहित बनाकर किया गया संयम प्रयत्न ऐसा ही है जैसे जल को तरलता और अग्नि को ऊष्मा से वंचित करना। इसलिए हे भद्र, भ्रम मत करो, रस को नहीं, उसकी विकृति को ही गलत मानो। आशा है यह प्रसंग आपको कुछ न कुछ प्रेरणा अवश्य देगा। आप सभी की मंगल कामना के साथ मिलते हैं फिर, तब तक देखते रहिए devakshar. आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।